कि नमस्कार मैं दूर्गेंद्र चोहान मंथन में आज हम बात करने वाले हैं जारकंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और दिल्ली के सीयम अर्विंद केजरिवाल को जारी इडी के समन के हालां कि यह कोई पहली दफा नहीं है साथ बार सोरेन को मिल चुका है समन और तीन बार केजरिवाल को और एक बार तो केजरिवाल 9 गंटे तक एडी की पूश्ताश में भी हाजिर हो चुके हैं इन दोनों मुख्यमंत्रियों को एक बार फिर से सिकणजा कसा है केजरिवाल समन के बाद नहीं पहुंचे और उन्होंने साफ कह दिया कि जो कुछ पूछना है वहाँ आप हमें लिख कर भेज दीजिए हम पूछ जो पूछने वाली बातें हैं उसका हम लिखत जबाब दे देंगे वाला उनकी पार्टी का एक कहना है कि इडी उन्हें बोलाकर एक तरीके से यह माहौल बनाना चाहती है कि वह भरस्टाचारी है और एक तरीके से उनकी इमेज खराब करना चाहती है कि केजिवाल की पार्टी का यह भी कहना है कि यह इनलीगल तरीके से उनके पास समन भेजा गया है जो मान नहीं है आम आदमी पार्टी ने तरीके से समन को ही इनलीग से आपको बता दे कि हेमंद सोरेन को जमीन की इल्लीगल खरीद घुटाले में समझ जारी हुआ उन पर सिकंजा है केजरिवाल को चर्चित सराब घुटाले के मामले में इडी पूस्ताच के लिए बुला रही थी तीन दफ़ा जैसा कि मैंने केजरिवाल के बारे में कहा और साथ दफ़ा उनको जो सोरेन है हमंद सोरेन उनको समन किया जा चुका है तमाम भी पक्षी दलों के इस पर जो सवाल भी उठाए है और हो कह रहे हैं कि सत्ता पक्ष की ओर से ये कहा जा रहा है कि अगर केजरिवाल और सोरेन का सुरवार नहीं है तो उन्हें इडी के सामने प्रस्तुत होना चाहिए उनके सवालों का जबाब देना चाहिए बावजूद इसके इससे बस्ते नजर क्यों आ रहे हैं लगातार इंडिया गडवंधन की मुस्किलें बढ़ रही है क्योंकि ये दोनों दल इंड में विधानसभा चुनाओ भी होने हैं वह बहुत सारी चीजें बहुत सारी बाते देखने वाली होंगी लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है कि ऐसी ऐसे कयास लगाए जा रहे थे हाल में कि हिमत सोरेन सीफा देंगे और उनकी पतनी कलपना वह चीफ फिनिस्टर बनेंगे ले देने जा रहे हैं तो इस तरीके की बहुत सारी चीजें बहुत सारी बातें हो रही है देखने वाली बात यह होगी कि वास्तों में यह सवाल जो है यह क्या बर्स्टाचार से यह जो दल है जो यह मुख्यमंत्री है क्या बरश्टाचार के सवाल से बच रहे हैं क्या यह बड़ा सवाल है यह यह बर्स्टाचार परवार है यह जैसा विप्लक्ष कह रहा है कि यह सियासी तल hobbies प्रक्राथ कि इसी तरीके से जो बिहार के डिप्टी सीम है तेजस्वी आदो उनको भी समन किया गया पांच जनवरी को उनको भी प्रस्तुत होना है तो जो सारे नेता हैं वह इंडिया गठवंधन वाले ही हैं इनको समन किया गया है और अभी यह वी एक खवर आई थी कि 300 सेटों पर इंडिया गठवंधन का जो आपस में कांग्रिस के साथ जो सीटों का बटवारा भी हो रहा है इंडिया गठवंधन तेजी से लोगसवा चुनाव का त्यारी कर रहा है इस इन खवरों के बीच इन दोनों मुक्रमंत् करता है और ना उसके पक्ष में कोई बात करना चाहता है की यूज और हम हमारी यह पत्रकारिता है ब्रस्वत चार को मिटाने वालों के साथ खड़े लेकिन वो साफ मंसे कोई विकारवाई होनी चाहिए साफ मंसे होनी चाहिए एसी हम मंसार रखते हैं पच्छ से और विपक्ष से भी अगर आकड़ों पर गवर किया जाया तो अब तक कि 121 लोगों पर कारवाई हुए जिसमें पंचानवे लोग विपक्ष के हैं बार-बार विपक्ष बात का सवाल भी उठा रहा है कि बही जिन लोगों को कहा जाता था एंसीपी के जो अजित पवार हैं अजित पवार गुट के नेता अजित पवार उनको 70 अजार करोड के घोटाले का रोपी बता यह वह फाइल कहा गई बहुत सारी इस तरीकी की बातें जो आज केजरिवाल की पार्टी और केजरिवाल उठा रहे हैं कि इतने सारे जो आपर चमादान बिल गया क्या यह बहुत सारे सवाल विपक्ष के लोग उठा रहे हैं लेकिन यह सब कहने से क्या कोई बश जाएगा ऐसा होना नहीं चाहिए तो बड़ा सवाल यही है कि क्या यह ब्रस्टाचार पर वाकई चोट है या फिर मामला निसाना वोट है क्या इसी तरीके के सवालात खड़े हुए है और एक और बड़ी बात यह है कि कुल में लाकर एक बीजेपी लगातार हमले कर रही है बीजेपी और पारमत्री खुद कहते हैं कि सारा विपक्ष है विपक्ष के नेता है वो सब भरस्टाचारी है आकंट में 2024 में तरीके से बीजेपी और प्रदान मंत्री निश्चित तोर पर यह एक परस्यप्षन यह सारी चीजें दनता के सामय साफ रखना चाहते हैं कि ब्रस्टाचारी है जो लोग हैं उन पर हम कार्वाई कर रहे हैं कई बार वह कहे चुकर है कि ब्रस्टा चेलियों के खिलाफ मुदी की गारंटी है तो उस गारंटी के तहट वह कह रहे हैं हो एडी या जो इन प्रदान मंतरी कैह चुके हैं आपको डरने की जरूवत नहीं आप निस्पक छोकर कारवाई कीजिए हम आपके साथ खड़े हैं मेरा सवाल मंथन में यही आज होगा कि वास्तों में यह क्यों दाए-बाएं क्यों होता है पूस्ता से बचने के लिए यह दाए-बाएं लोग क्यों करते हैं यह अपने आप में एक अलग तरीके का परसप्स टाव क्यों बनता है क्या मसला है ऐसा क्यों होता है तो बहुत सारे विवाद यह जो कारवाई यह खास्तावर पर एडी को लेकर दिए के यह एक बीजीपी का ही एक संगठन ने आनुसंगीक संगठन है अइडी यह यह तरह की कि बात हो रही एक ऐसी एजनसी के खिलाफ जो केजरीवाल के ना एडी के सामने जाने पर समन का पालन ना करने पर कुछ बयानात आए हैं आमादी पार्टी के नेता आतिशी मंत्री भी हैं दिली सरकार में और गवरो भाटिया इन दोनों ने क्या बाते कहीं है वो आप सुनिए लेकिन तीनों बार चिठी भेजने के बावजूत ईडी में आज तक अर्विंद केजरीवाल जी के सवालों का जवाब नहीं दिया एडी के अफसरों को भी पता है के ये समन इल्लीगल है गैर कानूनी है अगर इसका कानून में आधार होता तो एडी अर्विंद केजरीवाल जी की चिठी का जवाब क्यूं नहीं देती वो सपश्ट तौर से समन में लिखती क्यूं नहीं के क्यूं बुलाया जा रहा है लेकिन ईडी के अफसरों को भी पता है के समन गैर कानूनी है ये कहना गलत नहीं होगा अर्वंद केजरीवाल गबराए हैं इसलिए मनी मन कह रहा हैं लागा चुनरी में दाग छुपाऊं कैसे किया है भ्रष्टाचार एडी के पास जाऊं कैसे जारखंट को लेकर बीजेपी और कॉंग्रेस के दो नेताओं के वो भी बड़ बयान है जो जेमियम के नेता और जारखंट के मुख्यमंतरी को समन है उस पर भी वार पलेट वार है उसको भी सुनिये है जारखंट को लूट कर खोकला बना दिया इसका ताजा उधारन जो जारकन में वरतमान E.D. की कारवाई है वो है और हमें पूरी उम्मीद है कि अब जो माइनिंग के मामले में हाई कोट ने भी P.I.L. को खारिज करने का काम किया है उच नियाले ने जब P.I.L. भी खारिज कर दिया उसके बाद इस मामले में अगर दबी सही डी की तो कहीं न कहीं असाब परतित होता है कि हमें डराने का हमें धंकाने का एक परियास है और हम धारखंडी लोग है हम न डरेंगे न दबेंगे न जुकेंगे हम काम करते रहेंगे हमारा मुख्य मकसद है जमता को कैसे हम विकास की किरन पहुचा पाएं और सरकार उसमें पूरी संजिलगी के साथ लगी हुई है और भारती जमता पार्टी यही चाहती है कि कैसे हम इस राजी के विकास को अबरुद करें तो वो इडी को आगे करके लगातार सरकार को डिश्टर्ब करने का परियास कर रही है लेकिन वो लाक परियास कर ले हम पूरी तरह इस राज को विकास के और लेकर के जाने के लिए प्रतिबद हैं तो सवाल ही है कि भर्ष्टाचार पर चोट है या वोट का मामला है यह बड़ा सवाल और जो विपक्ष है वो कहरा कि वर्ष्टाचार नहीं वोट पर ही चोट है और वोट की चोट के लिए यह बर्ष्टाचार की बात की जा रही है हमारे साथ वान्थन में मेहमानों का एक पैनल जोड़ा है जारखंट से कांग्रिस केनेता सैलास्जींग हमारे साथ जोड़ गया है जहारखंड बिहार और देश की पत्रकारिता को कमसे कम पांच दसक से देखने वाले वरिष्ठ पत्रकार चंदन विसरा जी हमारे साहद स्वागत भूथ दन्यवाद बहुत आभार आपका आम आदमी पार्टी के तेस तर्रार नेता प्रवक्ता वंसराज दूबे हमारे साथ जुड़े हैं वंसराज बहुत स्वागत बहुत धन्यवाद बहुत आभार आपका और भारती अंता पार्टी के वरिष्ट नेता दिवाकर मिस्रा जी हमारे साथ जुड़े हुए है दिवाकर जी बहुत स्वागत बहुत धन्यवाद बहुत अभार मैं चर्चा की सुरवात बंसराज जी से करूंगा बंसराज जी आपके पास आ रहा हूं और महमानों से मेरा निवेदा ने कि पहले राउंड में अगर क्रक्स और संशिप्त में रखेंगे तो सभी साथियों को मैं ले पाऊंगा वो इससे कम से कम यह नहीं रहेगा कि बहुत कोई महमान आधा गंटा से इंतिजार कर रहा हो कोई पहले बोल गया तो यह सब चीजे बाद में हमें सिकायत लोग करते हैं हमें अभी नहीं अच्छा लगता है कि सारी लोगों को ना लें तो मेरा निवेदन है बाकी आप स्विकार करें तो बहुत मेरबानी बंसराज मैं आपके पास आ रहा हूं आप लोगों को दिक्कत क्या है जब भरस्टा चार पर कारवाई होती है तो आप लोग हल्ला मचाने लगते हैं और बहुत कुछ नियम है कानून है सिस्टम है आपको अगर कोई बुला चारी है जबकि आप तो ब्रस्टा चार के विरोध की कोक से उपजी पार्टी है वंसराज दूबे मैं लाइन ही यही से स्कुरू करना चाहूंगा कि हमारा तो जन में की ब्रस्टा चार के खिलाफ हुआ है तो हम कहां जो है ब्रस्टा चार से समझावता कर लेते पहली ची दूसरी जी देखिए जिस जाच की बात हो रही सराव निटी के मामले में देड़ साल से जाच चल रही है लेकिन चाहिए उनका फेलियर कह लीजिए या चाहिए आमाधी पार्टी की इमानदारी की बात कह लीजिए कि एक रुपए का भी भरस्टा चार का रोप अभी तक ट प्रवक्ता के माध्यम से टीवी चैनल पर मीडिया के सामने आ जाता है फला डेट को इडी जो है नोटिस भेजने जा रही है तो यह एक बहुत बड़ा प्रशन है कि यह इडी जो नोटिस भेजती है अर्विंद केजरिवाल जी को समन भेजती है क्या वह भारती जनता पार 100 सवाल कर रहें मानी मुख्रमंतिरी जी से एक सवाल कर रहें कि या ईडी से आप हमको बुला रहे है ठीक है हम आने के लिए टैयार है लेकिन आप यह वताई और यह क्या में है इसमें गवाह हूं आम आदी पार्टी का संयोजक होने के नाते राश्री अधच होने के नाते या फिर दिल्ली का मुख्मंत्री होने के नाते तो एडी के पास यानि भारती जन्ता पार्टे की जो फ्रंटेल है एडी के पास कोई जवाब में नहीं देखिए ये सबसे दिर्चस्ट पास किया जो जब अगर आप खगन बुझबल के बारे में आप जानते हैं खगन अभी आप तमाम मेताओं का जिक्र करेते हैं चगन बुझबल जी छूट गए छगन बुझबल जी दोजार सोला में एडी ने इनके उपर केस फाइल किया सौ क बुझबल जी दोनों हाथे फैलाकर नरेंद्र मोदी जी ने इनको गले से लगाया तो इसलिए गायर सी बाते मोदी वासिक पाउडर से साब सुत्रे हो गए तो उनके उपर कोई आरूप नहीं है सुचिए उस एडी ने कोड में क्या कहा कि इनके उपर जो दायर की गई याच्चा थी हमारी वो तो गायव हो गई है यानि एडी की याच्चा ही नहीं मिल रही है वो छगन बुझबल जो सौ करण के आरोपी थे दो साल जेल काट चुके थे आपने अजीर पवार का जिक्र किया नरेंद्र मोदी जी का जरूर मैं एक बयान कोड करना चाहूंगा आपके चैनल पर मैं ज्यादा समय नहीं नहींगा एक मिनट खाली कि नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि भष्टा चारी अगर मेरी बगल में खड़ा हो जाए तो मेरे साप से भस्म हो जाता और जब ये बात नरेंद्र मोदी जी कह रहे थे द्रुगेंद्र भाई उस समय हेमंत विस्टो सर्मा जिसका वाटर घोटाले में आरोपी जो था जिसका जिसका बुकुलेट भाती जनता पार्टी हिंदुस्तान के हर गली में बाटा और जैसे ही उभाजपा में सामिल हुआ वो पाक साथ हो गए शिवराज सिंग चौहान मामा जो ग्रापम घोटाले के आरोपी है वो भी मुस्कुरा रहे थे और अजीद पवार जैसे ही दोनों बाएं पहला के नरेंद मुदी जी स्वागत करते हैं अजीद पवार भी साफ सुत्र हो जाते हैं तो यह दल इमांदार वर्सिस बेमान की लड़ाई है और इस लड़ाई में आमाधी पार्टी ढिगने वाली नहीं हम तो बार-बार कह रहें यह कहीं न कहीं भारती जनता प को भी चर्चा में सामिल करता हूं मुहन कर्मकार राष्टी केंद्री राष्टी महासची जारखंड मुक्ति मुर्चा के मुहन भाई मैं आपके पास आ रहा हूं लगातार आपके मुक्यमंत्री जी को संबंद दिये जा रहे हैं जमीन का घोटाला है एक सम्मानित नेता और चाइब हम उक्यमंत्री होने कंद्दी उनको पालन करना चैनुन का जाना चाहिए सिर्भ जुका के पूछना चाहिए कि लड़के क्या ब्रश्टासाचाभ हमने कर दिया जैंब उन्होंने करम कर नहीं तो डर नहीं और बार-बार बुलाया जाना और ना जाना इससे एक perception बनता है कि भाई कहीं कोई दाल में काला है या पूरी दाल ही काली है कि इस से पहले दी का सम्मानों इस साघाव से पहले विह दया थे और यहां तक उपकी है संमान का संमान किया गया और हमारे मान्य हम सोर्ण जी आभ समान की समाट उपस्तृत भी हुए और जमीन से संबंदित जो भी वाते थी या और भी जो भी सवाल पूछना था उन सारे सवालों का वहाँ जबाब दे चुके थी और बार बार एकी चीज को ले करके सम्मान भेजना और जब इसी सम्मान का जबाब हम रिटेन में उनको दे रहे हैं उनके पावजूब भी कही है कि अपर लगता है कि हमारी सरकार को मानिये हमन सोरेन राज के मुख मंत्री को आइस्तिर करने का भाजका के दुवारा इस तरह का ये सलियंतर करके चाहे कहिए है कि सरकारी आजन्सी योग करके आज परिसाद करने की बात है और जहां तक बात है हमन सोलन जी को या इसकी सरकार को ये बदनाम करने के लिए ये सारी साजिस रचा जा रहा हैं लेकिन हेमन सोरें एक अंदोलनकारी मानगे गुरूजी के सुपुत्र है और ये अच्छी तरह से लोग जानते हैं कि इस तरह के कार्णाजी से वो भैवित होने वाले नहीं हैं वे और जोर सोर के साथ राज की जनता को शेवा करते रहेंगे राज को विक्षित करने के लिए चाहे जितनों भी बड़ा बाधा आयें जिस तरह की परिशानी आये सारे बाधा सारे परिशानियों का सामना करते हुए राज को विक्षित करने के लिए आगे भड़ रहे हैं और राज की जनता को आज खुशाल रखने के लिए हर योजना परियास आज किया जा रहा है और जिसको ले करके जिसको देख करके हमको ऐसा लगता है कि भाजपा के पास अब कोई इस राज के जंता के पास जाने के लिए कोई विकल्प नहीं रहा उसके पास क्योंकि लगभर यहां पर आप देखे होंगे आपो लगभर इस राज में अलग होने के बाद उन्होंने शासंचनाया और जीस तरह से उन्हों ने इस राज को इतना पीछे ले गया राज की खनी शम्पदाओं का जिस तरह से उन्होंने दोहन किया आज उन तमाम चीजों पर कि आपके उपर आरूब लगाते हैं यही काम है जहां जहां बीजेपी सरकार है वहां पर उसको किसी ना किसी सर्यंत्र के तहत उसको परताड़ी किया जाए उसको बदनाम किया गया ताकि वहां सरकार को काम करने इस आप देख रहे होगे जहां सब करता है जबात अब कर में आपके पास क्षरा यहां हूं नहीं के मुन्व Bent territory को आपने बिल्कुल ऐसे करके सिकंजा कस्द पर दिया है वोmother न्यποι पोड़ दिया वो किसकी गारंटी है जरा वो भी बता दो दिवा कर मिस्रा यह जो आप पार्टी वाले हैं इनके लिए तो पूझ यह अन्ना अजारे जी का वक्तब जो उन्हों ने दिया है मैं उसका उल्लेक करना चाहता हूं कि केजरीवाल से यह उमीद नहीं थी कि वो इस तरह की बहिमानी करेंगे और गैर राजनीतिक आंदूलन को उन्होंने राजनीतिक लाब के लिए प्रियोग किया है और इसलिए उनके विश्वस्नी साथी कुमार विश्वास पूरे देश में ही नहीं विदेश में भी केजरी कर रहे हैं तो आप पार्टी के लिए तो उनी के लोग जो है अभी आपने कहा कि कोक की बात कही तो निसंदे ब्रस्टा चार के खिलाब पूज्य अन्ना हजारे जी के द्वारा चलाए गए आंदूलन की कोक से जो है गयर राजनीतिक आंदूलन को राजनीतिक बनाते हुए के लिए इसका दूर्पियोग किया है अंदूलन का या भी बताओ आपको इस बात का दर्द है कि केजरी वाल खड़े हो गए यह दर्द है आपको कि ब्रस्टा चार का दर्द है यह केजरी वाल का दर्द मैं समझ नहीं पा रहा हूं अब यह जरा मुझे बताओ निवकर भा यह केजरी वाल को भंक कर दिना चाहिए तो क्या आपी राजनीत करोगे इस देश में दूसरा नहीं रहेगा दुर्गेंद भाई आप अच्छी टिपेट कराते हैं लेकिन जब यह आप पार्टी वाले बोल रहते और यह में वाले बोल रहते तो मैं तो सुन रहा था ध्या सवाल होंगे मैं जवाब दूँगा बूलिए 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 तो उनके लिए तो पूर्थ अन्ना जारेगी और कुमार जिश्वाब जी का जवाब परयाबता है मैं यह कहना चाहता हूं कि अधि केजिरी वाल जी मनीशी सौतिया जी संजे यह पूरा गैंग है लुटे दिवाकर जी को बोले दिए बंसराज बंसराज दूबे डिबेट की सालिंता रखो यह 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 बीच मेरा अधिकार है इंट्रेप्ट करने का मत करो भाई बोलो को डिबेट में ना बुलाया करें अब यह भी मत करिये वाई प्लीज बोलिए आप सुनिये ना नहीं दुर्ग अपना काम कर ला है उल्ग है और कानून कि नियमान वफार काम में रही बात हमारे मित्र én की थो बेच लेते हैं उनको निकाल करके बेच लेते तो ये तो परमपराजत बेफाय है जारखन मुक्ति मोच्चा के नेताओं का मैं यहाँ पर हेमंद सुरेन जी की बात कर रहा हूँ और उनके पिता जी की भी बात कर रहा हूँ मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ दुर्गेन भाई के हम लोगों ने सुना है और आखों से देखा है कि चोर आगे आगे बाजता है पुलिस उत्ते पीछे दोड़ती है और पुलिस जो है चोर को पकड़ लेती है उसी तरह से देश में यह तो आप आट वाले यह मैं कहना चाहता हूं कोई भी भ्रस्टाचारी होगा तो यह मोदी की गारंटी है कि उसे ब्रस्टाचार करने का कोई अधिकार नहीं है चगन बुजबल वाले में अपनी किस ने गाइब हो गई यह क्या ड्रामा है ले रहे हैं उनके खिलाफ प्रापर्वे में कारवाई चल रही है क्या मसला है क्या जिंजट है दुर्गेंद भाई मैं निवता देना चाहता हूं अर्विंद केजिरिवाल जी को जिनोंने छोटे छोटे विश्यों को लेकर के मुख मंतरी रहते हुए धर्दा प्रदर्शन किया चगन भुठपल के खिलाब आप पूरे देश में क्यों नहीं अंदोलन करते हैं आप आपका फ्रेंटल संक्ठन है आपने अनुसंगिक बना दिया आप आप पूरे देश में आंदोलन आपकर ब्रेक पर जाने का इसारा हो रहा है मैं ब्रेक पर जाओंगा और जब्रेक से लोटूंगा तो हमारे साथ बहुत ही वरिश्पत्रकार चंदन मिस्राजी उनसे पूछेंगे कि मसला ये वास्तो में भर्ष्टा चार परवार है या सियासी मसला है सियासी तकरार है कि ब्रेक से लोटाएं हैं और मसला यही कि वर्ष्टा चार परश्योट या निसाना है वोट सीधे रूख करेंगे राजी मिस्रा वरिस्पत्रकार हमारे साथ जार कंट से जोड़े हुए हैं माफ कीजिएगा चंदन मिस्रा जी चंदन जी मैं आपके पास सीधे आ रहा हूं माफी के साथ मैं कि थोड़ा विलंब हुआ आपको तक आने में सवाल आपसे यही है कि आपको क्या नजर आ रहा है क्योंकि अब इंडिया वाला गटबंधन अपना सेप ले रहा है तरीके से आकार ले रहा है सीटों का बटवारा हो रहा है जार जारखंड मुक्ति मुर्च है राजीव जी चंदन जी अब बार नाम जो है भरमित हो जाते हैं दुरुएंदर जी ऐसा है कि यह देश जो है कानून ब्यवस्था से चलती है और देश में अगर यह राजिनितिक दल यह परिवासित करें नेलेटिव सेट करें कि हम विपक्ष में हैं और हम कोई भी गु सब्सक्राइब करें कि अगर किसी भी पद पर बैठे हुए वेक्ति के खिलाब कोई आरोप चस्पा होता है तो उस पे तो यह आरोप पर परते आरोप करने के वज़ाए यदि वह वेक्ति तो हम कानून का सहादा लेकर फेस करें उसे उसका सामना करें तो मुझे लगता है कि जंता के सामने ब्रह किस्टिती दूर होगी हम हमारी कमीज तुम से ज़्यादा सफेद यह जो कारमूला है राजित मे यह ज़्यादा दिन तर टिकने वादा है नहीं अगर आप अगर पार्टी के नेता बिल्कुल पाक साफ हैं तो उन्हें कानून के सामने जाने में चंदान जी आप आप कंफर्टेबल हो जाई आराम से तब बोलिए कोई कोई हलबड़ी जल्द बाजिए अब आराम से प्ली हैं आपके नेता हम सबसे बड़े हुक्मंतरी दिल्ली के हैं अर्विन के जिरिवाल जी हो या अनितलों के नेता हूं भई अगर आपको एडी ने समन किया है तो आप जाएं अगर आप से कोई बात पुछना चाह रहा हो या इजेंसी तो आप बताएं भई आप पाक साफ है आपने कोई गड़ बड़ी नहीं किया बताने में क्या हर्ज है लेकिन यह जो समन के बाद सामना ना करना फेस ना करना और यह बार बार कहना कि यह हमारे खिलाब आपने पॉलिटिकल वेंड़ेटा के तरह कारवाई हो रही है यह मुझे लगता है कि अब के समय में यह कहना उचीत नहीं होगा जहां तक इंड़ी गड़ वंदन की बात है कि आप देखिए जितने निताओं के साब कारवाई चल रही है यह कारवाई कोई कागज पे यह हवाँ पे तो है नहीं कहीं नहीं एविडेंस है और अभी जैसे हमारे जामूमों के नेता कर्बकार जी कह रह कि पहले ही ज़ाब दीया पहले जिस बात पहले के हमन सोरें जी ने एड़ी के सामने अपने सफाइ़ किया है वह मामला था दूसरा और अभी उसके बाद की घटना करमे जमीन के कई ऐसे मामले सामने आए हैं जिसमें हमन सोरेंजी को जवाब जाना चाहिए उनके खिलाब एजनसी के पास एविडियंसेज है कुर्ट कि उन्होंने प्रोडियूस किया है तो अगर वो बिल्कुल निदोस्थ है अपराद है तो एजनसी के सामने जाने में को ताही नहीं बरतनी चाहिए और आप चैलेंज कर रहे हैं बेवस्था को आप भी कल को अगर मा ट्रे करें ना जाये तो आप क्या करेंगे आप तो कानूं का भी सारा लियत है आप तो सुप्रीम कोट तक गया कि भाई एडी ने जब ज़सकी मुझे समन भेजा है ये गलत है ये पुलिटिकल ये लोग परसान ने डालना चाहरे हैं सुप्रीम कोट ने क्या कहा हा हाई को पास चाहो हाई कोट ने कहा कि आप एडी को अधिकार है तो आपको बुला है तो जब आप कशहरी कानून है इस देश में तो आप क्यों बार बार इस बात के लिए आरूप लगा रहे हैं कि इन सरकार को या भाजपा को क्या आपने ऐसा किया आपने वैसा किया और यह बातों को रखें तो एडी अगर सच में पुलिटिकल में डिटा के कर रही है तो उसका भी सामना हो जागा है लेकिन अगर आज़सा नहीं हो रहा है तो यह मुझे लगता है कि अब के समय में यह उद्यश में एक नरेटिव सेट करना कि मोधी जी परसान कर रहे हैं ऐसे लो सब्सक्राइब करेंगे तो जनता समझने वाली है कि सच क्या है जूट क्या है चीक है मैं कॉंग्रेस के नेता को चर्चा में सामिल करता हूँ क्यों कि गटबंधन की जो लीड़ पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी है सेलेश सिंग मुस्करा रहे हैं अपने दो दो साथियों पर सिकंजा कसा हुआ सेलेश जी और जैसा कि चंदन मिस्रा जी ने कहा कि आप लोग विक्टिम काट खेलने लगते हैं कि मोधी जी पॉलिटि प्रश्टा चार के खिलाफ कोई सरकार कारवाई कर रही है तो दिक्कत क्या है और आप लोग विक्टिम कार्ड होके नीरी ही बनके किसाब मोधी जी बिलकुल मारे डालने हैं ऐसा ऐसा क्यों जंता के सामने ऐसा रखते हैं और जैसा कि चंदनी ने कहा कि जंता ने तो बता कि खिले मत हूं कर अगर डाग नहीं है तो ईडि को खेश करना चाहिए कि परंतु दूसरी बात यह भी है कि जिस ब्रस्टाचार का नाम पर वो चुनाव लड़ते हैं मोधी जी उनके नेता ब्रस्टाचारी नहीं हो पाते हैं है कि उनको उनकी पार्टी में सामिन नेता का पर लटका दें उनको कि ब्रष्टा चारी हो क्या चाहते हो आप पूरी भजपए को लटका करने के घूमते थे ब्रस्टाचारी है नरायन राने पर दो प्रस्टा चारी है शिवराद सिंग चोहान का घोटाला नहीं दिखाये दे रहा है। तो उनकी अपनी पाटी में सामिल बंगाल के नेता का चिख्षण घोटाला वो सामिल नहीं दिखाये दे रहा है। तो यह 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 सिक्के का जो एक पहलू वो देखते हैं और दूसरा अपना आइना खुद नहीं देखते हैं इस पर तो दिरूर कारबाई होने चाहिए और लोगों को यह बताना चाहिए कि नहीं हमारे को संतुष करने के लिए इतना इतना भी पारदर्सी नहीं मोदी जी होने वाले इसके उम्मीद मत करो आप बीजेपी के नेता ही मोर्चा खोल के रखे हुए थे कि को से नेता खोले हुए थे दिवाकर भी पताएंगा के खिलाब तीन दिन पहले यह सत्तर हजार क्रोड के घोटाले का बयान दे रहे थे उसके बाद जैसे तीन दिन बाद सामिल हुए उनको मुखमंत्री बनाने के लिए फिर से जा करके वहां के सरकार गिरा करके और फिर लेक छिख्राइब हो कोई जुम्रा बोला उन्होंने लिए लृत नहीं संध्र नहीं को यही तो नहीं समझ रहे हैं लोग मोदी की गारंटी को लोग समझ नहीं अभी आप लोग समझ जाओ मुझे लगता कुछ कोई कार्योजना लिखकर आओ अब्राज में जब कॉंग्रेस और जेमें के सरकार बनी थी उसके अवह बीजेपी सरकार गिराने पर आमदा थी हमने शपलतम चार साल बिताये हैं सरकार का और आगे वी एक साल सरकार का पुरा कार्यकार पूरा करेंगे ये जनता को हम लोग भरोसा दिलाते हैं जार्खन में शरकार स्थिर के नेता हो और हम हैं इच्छी झिवाजी का साथ नहीं दे रहे हूं कर छोड़ दिया उनको अकेले गड़मंतन में सामिल करने के बाद तो का है तो सेलेट सिंग मेरा सवाल यह है कि केजरिवाल जी को छोड़ दिया अपने मज़दार में पाला छूगए उसके बाद छोड़ दिया कि जाओ अब एडी से निप्टो जाके अब इजरिवाली पाक साफ निकलेंगे और हीमन सुनीं पाक साफ निकलेंगे यह drinking का प्रकराण और मोधीजी इसको मुद्दा बनाथे रहेंगे और राजिर को एया करते मैं आता हूं मैं आता हूं मैं आता हूं आपके पास मंसराज को सामिल करता हूं अगर सब कुछ ठीक है तो बार-बार बीजीपी के लोग सवार उठाते कि भाई कोट जो आपकी पूरी पार्टी लगभग जेल में है लगभग नेता आपका छोड़के जो सबसे लेकर आप लोग पूरा आपका विपक्ष योगडबंदन है आपकी पार्टी है पूरी देश में ऐसा नरेटिव क्यों नहीं सिट करते ऐसा अंदोलन क्यों नहीं करते इसे लोगों को देश सो सांसेजों को निलंबित करके पास किया और उसका दूस प्रभाव यह हुआ दूस परडाम यह हुआ कि अभी आपको कल की दो दिन की खबर पता है किस तरीके से पूरे देश में चक्का जामो और पेट्रोल डीजल के लिए अपरा तफरी मज़ गया तो ये बात तो यह दर नी बरिष फत्रकार जी है उन्होंने बड़ी-बड़ी बाते की यह मैंने का समवाण करता हूं लेकिन इडी की केस में और जो समान केस होता इसमें बहुत अंतर होता है जिस तरीके से वुट रहा है कि भाई आपको बुलाय जा रहा है आपको सम्वन्द किया जा जा माई और दूसरी चीज़ाँ कोई दे रहा है जवाँ यह को जवाब दर सल यह दूसरी थीज़ी को गिरतार कर लें ठीक है मनीज सवज्यों को आपनके घ्रतार का लें ठीक है लेकिन पॉचूंगा मैं सवाल पूचता हूँ अभी दिवाकर से सवाल लूँगा मैं जारखंड मुक्ति मुर्चा के नेता मोहन कर्मकार के पास जाओंगा मोहन जी बीजेपी ने कहा कि आपकी जो पार्टी है बहुत गंभीर आरोप लगाएं मैं अपने मुँसे नहीं कहना चाहता चूंकि जो आपके सरोच नेता हैं सिबू सोरेन साहब वो जारखंड के अंदोलन कारी नेता हैं और उनके बार्मे में बहुत दिवाकर जी के दोराना नहीं चाहता लेकिन आपने सुना होगा कि वो कर रहे हैं कि आप लोगों के रवायत है यही करना जारखंड के तस्वीर उन्होंने खीचिए कि मोहन कर्मकार कि अन्म्यूट करिए मैं आपको सुन नहीं पा रहा हूँ कि अधिवाकर जी के दुवारा जिस तरह का अरोप लगाया जा रहा है यह आप जानते होंगे वह पहले अपने गिरिवान में जहांक करके देखें कि जिन लोगों के साथ मिल करके उन्स सरकार चला रही है और जिन लोगों को वर्तमान में जहां जहां सरकार तोड करके वह अपना सरकार बना करके का वहां सरकार चला रही है वो दूद के धुले हुए लोग है यह सभी लोग जानते हैं मेरे जहां तक सवाल है जिस तरह से हमारे मान्ये मुखमंत्री हमन सोरेंट के उपर में या मान्ये गुरू जी सीवू सोरेंट के उपर में जिस तरह का अरोप इन्होंने नगाया ना इन हम लोग फाटी से सिके हैं और यह की जाहरतन छानों कि माती कि हम लोग है हम लोग लड़ नहीं जाकते हैं इस तरह का फिजूंद चीलों पर यह लोग इसी चारा का जोट को साच को जोट मोलने वाले सती जो सवाल इससे पूछिएगा वो सवाल का जवाब नहीं देगी यह अपना रटा-रटाया चीज को यहां करके बताएगी आज जीज को ले करके हम लोग यहां बैटे हैं उस चीज को देखना चाहिए योगि इनकी जिर्जीन अमारी यहां सरकार बनी है उस दिन से ही यह बात स समय लिए लुकसबल नहीं हो पाएं और जहां सवाल है इडी के द्वारा हम को सम्मान भेजने का या फी एक जाच एजएंशिय है हम उसकी किसे भी तरह का कोई अलुक्षमा नहीं करते हैं जbec कि जिस तरह से यहां पर जारकंड बे आख कर रहे हैं जिन सवालों को ले करके वह हमसे सवाल पूछ रहे हैं पहले सवालों का तो जबाब हम दे चुके हैं और कई सवाल इस तरह का ला करके आज पूछने का परियास कर रहे हैं निश्ची तौर पर हमें ऐसा लगता है नहीं एक चीज़ चंदन मिस्राजी ने मोहन सब्सक्राइं लिकली सवाल पर इस तवर पर यहालक्त सवाल नहीं हो पूरा देश की जनता जान रहे हैं और आप पत्रकार भंगू भी इस चीज़ को जान रहे हैं एडी जहाँ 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 विपक्ष की सरकार चल रही है जहाँ जहाँ नन बीजेपी की गवर्मेंट चल रही है एडी वहीं पहुंच रही है और जहाँ पर आप देख रहे होंगी बीजेपी की गवर्मेंट चल रही है बीजेपी के लोग करॉप्शन में लिट है वहाँ करवाई नहीं हो रहा है और न किसी तरह का कारवाई हो रहा है अगर अब दीक है Central Agency है यह मान लिए आपको यह जिम्मेदारी समपा गया है तो आपके लिए सभी समान है और समान रूप से करवशन पर आपको लगाम लगाना चाहिए कारवाई करना चाहिए आप जो भी सवाल पुझे में उसका जवाब दिया जाएगा लेकिन आप राजनितिक तौर पर इसको आप इसमें आप परियोग नाहीं जरूर कर जाता हूं कि अ सारा पूरा विपक्ष एक साथ कह रहा है कि आप राजीनितिक इस्तेमाल कर रहे हैं और जो उदाहरन द्रस्टांत बिल्कुल फोकस्ट रहीएगा इस बार दायबाय नहीं इधर उधर जाने के जरूर थे कि आप पता चाल अंतर में चले हैं अन्ना हजारे से लिए क्यों जव विक्षन रेट 0.5% है आज आपने हमने दिवाकर मिस्रा को पकड़ा कहा दिवाकर भाई परमट वाली गली क्यों चले गए हर्सनगर क्यों चले गए अच्छा चंदन मिस्रा के घर में क्यों बठे थे और तीन बार और तीस बार यही सवाल हम आप से पूछेंगे उठा के हम OUT को बंद कर देंगे हम तो फिससे क्या कह गएंगा के क्या कहा जाएगा आरे आब को कारवाई करनी है सीधा रविंथ के जरिवाल बन कर दीजी की लिटण कर दीजिए एक बार दो बार तीन बार 9 बार 211 पर किया पर प्रसिप्सट्स बनाने की कोशिद नहीं लग रही है विपक्ष क्या इस बात को लेकर जो सवाल उठा रहा है क्या उसमें कही न कहीं नहीं लगना चाहिए कि हमें झांबुझ का टार्गेट किया जा रहा है और जिन लोगों के नाम लिए चगन बुजबल वाली फाइल नहीं मिल रही अजीत पवार चक्की पीसिंग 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 अब वितमत्राले की चावी दे दिया आपने उनको महराष्ट के कि दिवाकर दुर्गेन भाई निर्वाद रूप से बोलिए आपके पास पूरे 30 सकेंड है निर्वाद रूप से दलले से जितने लोग विपक्ष्टी है और वो बार-बार कहते हैं कि इनके खिलाब कारवाई नहीं है मैं उनको सलाह देता हूँ कोट चले जाए और लोग तंत्र में सबसे बड़ी अदालत जनता जनार्दन होती है आप जनता जनार्दन के पास जाईए और अपने विशे को रखिए अगर जनता को यह लगेगा कि यह लोग इनके सान नाइंसाथी कर तो मोदी की 400 पार नहीं कर पाएगे और अगर आपक को जनता नहीं सुन रही है सुप्रीम कोट नहीं जो है मानने इसका मतलब आप लोग अपरादी है और ठीक उसी तरह से भाग रहे हैं जैसे पुलिस क्यों देख करके चूर भागते हैं और मैं आपको यहां पर उल्लेट करना चाहता हूं कि जारखंड का जो प्रांत प्रद खाने में और जारखंड में जा चुके खनिश खाने आपने कहा कि वह जीरो पॉइंट फाइट पर्सेंट कर्विक्शन रेट मैं इसा नहीं मानता हूं जितने लोगों के खिलाब कारवाई चल रही है उसमें से अधिकांस लोग या तो जेल के अंदर है या बेल पर है चाह आपने अच्छा याद दिला दिया वाडरा की आप लोग नाम भी नहीं ले रहे हैं बहुत दिनों बाद आपने लिया बदाई आपको बहुत दिनों बाद आपने नाम लिया रावड़ बाडरा तो सीन सही गायव है और इस देश के सबसे बड़े ब्रश्टाचारी तो और ने ठीक बात है अगर बस्टाचारी कोई है तो उसको लीजिए दोड़ाएं यह कांग्रेश के नेतक्त में मोदी सरकार के खिलाब एक बड़ा अंदोलन चला हुए और कानूनी लिखा पड़ी करें सुप्रीम कोर्ट में जाएं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अ तो यह बड़ी हिमांदार फाभी चीक है दिवाकर भाई अब मैंने आपको तीन गुना समय दे दिया अब मैं रोक रहा हूं मापी के साथ में मैं रोक रहा हूं दिवाकर जी प्लीज मैं समझ गया इस बार चार सो पार बहुत निश्पक्ष बात कर रहे थे कि तीन राज्य हम चीक है कर दो अरे अपने जीक है मैं धिर्यवाद में जाग कर लिए ना आपको सुप्रीम कोत्स से मिली में ना आपने देश की लृणा को चीक है अपने पख्ष में कर पाया इस लिए आप अब दिवाकर जी मैं आपको फाइनली रोक रहा हूं मैं कॉंगरेस के नेता के लुस्यासाला दे रहे हैं की आप जाओ जनता की अदालत में जाओ सुप्रीम कोर्ट में जाओ कियूंआ अब लोग और सुप्रीम को ने दूट कह दिया कि भाईया ईडी तो कारवाई करती रहेगी अब मोदी जीने में कह लिया कि यह तो guarantee बृष्टाचार की बृष्टाचार के जो guarantee है उसके खिलाफ वह हम मोदी की guarantee है यह सारे बृष्टाचारी और मोदी की guarantee एक-एक को बंद करें गे सेलस सिंग कर सकेंगे कि भाई राहूल गांधी और सुनिया गांधी जाकर सब्सक्राइब कर दिवा कर से बाग में रूल असबाज कि मेरे पास अब वक्त नहीं है सुप्रीम कोट के जाने माने अधिवक्तर डक्टर एपी सिंग हमारे साथ जुड़ गए इस चर्चा में और चूकि अब बिलकुल वक्त खतम है और मेरे पास मुश्किल से एक मिनट का वक्त है डक्टर एपी सिंग मैं आपके पास सीधे आ रहा हूं यह बहुत सारे जो मसले हैं अभी आम आदमी पार्टी के नेता वंसराज कह रहे थे कि भाई यह जो एजेंसियों का प्रियोग है यह बाकर दे पॉलिटिकल करता है डक्टर एपी सिंग्ट लेकिन एजेंसियों का सम्मान करना देखे मैं बड़ी सापसी बात करता हूं अंतिम छड़ों में आपसे जुड़ रहा हूं वैस्तता के कारण लेकिन संबैधानिक पदपर बैठे हुए वैक्ति जो संबैधानिक अपने मुखिया है आरस से आए हैं और उतिजी भी हैं उसके बाद क्या एक संबैधानिक शक्तियों का प्रियोग करने वाला व्यक्ति संगिये धाजे के अनुरूप काम करने वाला व्यक्ति संबैधानिक संस्था के नोटिस पर पहुचे नाா, अपना जवाब ना दे, अपनी सफाई ना दे, अपनी डिफेंस ना दे, अपनी बात न कहें तो आम जन्ता, जो आम नागरिक है साहपो क्यों पुलिस्टे बुलाए पे जाएगा वो इंविस्टिगेशन जॉइन क्यों करेगा वो थाने क्यों जाएगा वो हम जब कहेंगे उससे कि जाओ आईओ के पास इंविस्टिगेशन जॉइन करो जाके तुम्हारा फर्व कहें नहीं मैं नहीं जाता मेरा मुख्यमं अलग है राजनीती अलग है राजनीत में आप सुचिता लेकर आए हैं सुचिता पोई जीवन जी रहे हैं आन्ना जी के पदचिन्नों पर चलने वाली बनी पार्टी और हम सब ने बनाई ऐसानी रामलीला मैदान में कोई बाहर से आये थे चाइना या पाकिस्तान से नहीं आय और आप सफाई देने भी ना जाएं पहली बार नोटिस में मैंने मान लिया कि आपके साथ चुनावी बाती थी बाहर राजु बिदान सभा चुनाव ठीक है दुबारा में दुबारा में आप विपासना में थे जीवन है तो जहान है चलो वो भी मान लिया जीवन है तो जाने की ऐसी वेवस्ता है क्यों किसलिए होना चाहिए मिलना चाहिए आप जाएंगे अपनी बात आपक्षबर से क्यूंठ वातने देने रहे लखते है कि मैं कथ़ोर गंडिसलिए दे रही अदालत्व घं संदेश आ जाना चाहिए तो संदेश कैसे दिया जाएगा यह चाहिए किसी दलगा मैं रोक रहा हूं आपको माफी के साथ में रोक रहा हूं चुकि मेरे पास 30 सेकंड वक्त है और पास सेकंड हमें आम आदमी पार्टी को देना है बस राज डक्टर रेपी सिंग ने बहुत मह अदरणी एपी सिंग साथ से मैं सहमत हूं लेकिन मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि एक ही तरीके के संबन तीन बार आया एक ही तरीके का अर्विंद केजरिवाल जी की जो लीगल टी में उसने जबाब भी दिया उनको रिटरन जबाब भी वापस बेजा तो क्या ऐसी जब तक उसने अपनी बात कही ना उनके सवालों का जवाब कहा मिला संबन मेंस बुलावापत संबन मेंस बुलाने का एक नोटिस है कि आप इस तारीक को इस स्थान पर इतने बज़े इस रक्षम अधिकारी के पास इस केस को लेके पेट होगी है अभी सवाल नहीं हुए अभी जवाब नहीं आए तो लीगल नहीं हो गया सवाल जवाब दें पत्रबांट करीं प्रवक्तां हैं ने बात कहीं बड़ी बड़ी बाते हैं पतरगार महुदा ने की हमने भी यही बाते हैं कि जो एपी सिंग साहिब ने कहीं या आप समयधान की सपत लेकर पत पर आते हैं और एडी या किसी वेजेंस्टी के बुलावे पर आप नहीं जाते हैं तो क्या संदिश देते हैं देश को आप आरोप लगाईए आप आप अपने प्रतिदोंदियों प अच्छी बहुत धन्याद बहुत बहुत सुक्रिया चन्द्रमिश्रा जी सेलेस्सिंग जी मोहन करमकार जी डक्टर एपी सिंग्ग वंसराज़ दुबे और दिवाकर मिस्रा सबी मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद अभार उन करोनों दर्शकों का जो केलिए उसकों देखते हैं हमारे सखास कारिकरम मंधन को देखते बड़ा सवाल नहीं कि समविधान के सपत लेने वाले लोगों को समविधान और इजन्सियों का सम्मान करना चाहिए लेकिन अगर बार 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 ये सवाल उठ रहा है कि केवल विपक्ष पर कारवाई फला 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 वेक्तियों पर कारवाई नहीं तो इस पर भी कम से कम जिम्मेदार सरकारों को सरकार को ध्यान देना चाहिए ताकि लगे कि ये कारवाई भेद भावपूर नहीं हो रही है सब सिर्फ भर्ष्टा चार पर है ओट पर नहीं बहुत बहुत धन्यवाद नाश्कार